एल्डोरिया का मंत्रमुग्ध दीपक। एक समय की बात है, एल्डोरिया की रहस्यमय भूमि में किसी अन्य के विपरीत एक दीपक था। कहा जाता है कि इसे प्राचीन जादूगरों द्वारा आश्चर्य के युग में तैयार किया गया था और इसके भीतर एक गुप्त शक्ति थी जो इतिहास की दिशा को बदल सकती थी। समय के साथ दीपक गायब हो गया था और इसकी कहानी एल्डोरिया के लोगों के बीच एक किंवदंती बन गई। द डिस्कवरी. विलोमेरे के अनोखे गांव में Elara नाम की एक युवा लड़की को अपनी दादी की झोपड़ी के अटारी में एक पुराने, धूल भरे दीपक पर ठोकर लगी। एक कोमल स्पर्श के साथ उन्होंने उपेक्षा के वर्षों को मिटा दिया और उन्हें आश्चर्य हुआ कि दीपक एक नरम, सुनहरे प्रकाश से चमकने लगा। धुएं का एक हिस्सा ऊपर की ओर फैल गया और उसमें से एक वर्णक्रमीय आकृति गार्डियन ऑफ द लैंप उभरी। द गार्डियन की कहानी। द गार्जियन ने दीपक के निर्माण की बात की, जो एल्डोरिया की सबसे गहरी गुफाओं में पाए जाने वाले दुर्लभतम क्रिस्टल से बना था। यह तारों की रोशनी के सार से ओतप्रोत था और शुद्ध हृदय वाले को एक ही इच्छा देने की शक्ति रखता था। लेकिन बड़ी शक्ति के साथ बड़ा खतरा आ गया, क्योंकि काली ताकतें अपने नापाक उद्देश्यों के लिए दीपक के जादू का दावा करने के लिए तरस रही थी। सवाल शुरू होता है। Elara ने अपने पूर्वजों के साहस के साथ दीपक के रहस्यों को खोलने के लिए एक खोज शुरू करने का फैसला किया। अपने वफादार दोस्तों के साथ एक बहादुर शूरवीर सर सेड्रिक और एक बुद्धिमान जादूगरनी लेडी एरिएला वे एन्चेंटेड फॉरेस्ट की ओर निकले, जहां दीपक के रहस्य का पहला सुराग छिपा हुआ था। मंत्रमुग्ध वन के परीक्षण। जंगल जादू से भरा हुआ था और तीनों को उन चुनौतियों का सामना करना पड़ा जो उनकी ताकत, ज्ञान और दोस्ती का परीक्षण करती थी। उन्हें शरारतपूर्ण पिक्सी से लेकर राजसी फीनिक्स तक विद्या के जीवों का सामना करना पड़ा, जिनमें से प्रत्येक ने अपनी यात्रा में उनकी सहायता के लिए एक पहेली या परीक्षण प्रस्तुत किया। द डार्क जादूगर। जैसे ही वे जंगल के बीचों बीच पहुंचे, उनके ऊपर एक छाया छा गई। डार्क जादूगर मोरकार देख रहा था और वह राज्य को नियंत्रित करने के लिए दीपक की शक्ति चाहता था। जादू की लड़ाई शुरू हुई, जिसमें Elara और उसके दोस्त मोरकार के काले जादू के खिलाफ बहादुरी से लड़ रहे थे। इच्छा। युद्ध की गर्मी में Elara का शुद्ध हृदय चमक उठा और दीपक ने उसके आंतरिक प्रकाश का जवाब दिया। वह सत्ता या धन की नहीं, बल्कि एल्डोरिया की सुरक्षा और मोरकार की हार की कामना करती थी।
दीपक ने एक अंधी रोशनी छोड़ी और मोरकार पराजित हो गया। उसका अंधेरा सुबह की धूप में कोहरे की तरह गायब हो गया। एक नई सुबह, खतरा दूर होने के साथ दीपक का जादू पूरे देश में फैल गया, जिससे शांति और समृद्धि आई। Elara को एक नायक के रूप में सम्मानित किया गया था और दीपक को बुद्धिमान जादूगरनी लेडी एरियला की देखभाल में रखा गया था, ताकि यह सुनिश्चित किया जा सके कि यह फिर कभी गलत हाथों में न पड़े। और इसलिए एन्चेंटेड लैंप ऑफ एल्डोरिया की किंवदंती बहादुरी, दोस्ती और प्रकाश और अंधेरे के बीच शाश्वत लड़ाई की कहानी पर जीवित रही और वे सभी बाद में खुशी से रहते थे।
और भी मज़ेदार कहानियाँ देखने के लिए सब्सक्राइब करें Saddy Comics को और बेल की आइकॉन को दबाओ ताकि तमाम कहानी तक सबसे पहले आप पहुँच सको।